प्रश्न नंबर पहला कह रहा है भारत विस्तृत है। भारत कहाँ पे साथियों, भारत कहाँ पे विस्तृत है? तो याद रखेंगे इसका सही आंसर क्या हो जाएगा साथियों, इसका सही आंसर क्या होगा आपका ऑप्शन नंबर डी कह रहा है उपयुक्त में से कोई नहीं। अर्थात साथियों भारत कहाँ पे स्थित है यह इसमें से कोई भी डाटा सही नहीं है, याद रखेंगे। क्या है साथियों, हम लोग देख लेते हैं भारत पे कहाँ पे भारत स्थित है। भारत की मुख्य भूमि का विस्तार उत्तरी पूर्वी गोलार्ध में 8 डिग्री 4 मिनट उत्तर से साथियों सैंतीस डिग्री 6 मिनट उत्तरी अक्षांश तथा अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्वी से साथियों संतावन डिग्री पच्चीस सेकंड पूर्वी देशांतर के मध्य में है साथियों, याद रखेंगे। ठीक है, अड़सठ डिग्री सात सेकंड पूर्वी से साथियों संतावन डिग्री पच्चीस सेकंड पूर्वी देशांतर के बीच है साथियों, याद रखेंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि जो भारत है साथियों, यह कर्क रेखा भारत के लगभग बीचों बीच से होकर गुजरती है, यह भी याद रखना होगा आप सभी को। साथियों नेक्स्ट प्रश्न कह रहा है आपका, भारत का क्षेत्रफल संसार के क्षेत्रफल का 2.4% है, परंतु इसकी जो जनसंख्या है साथियों वह कितनी है? तो याद रखेंगे संपूर्ण मानव जाति का लगभग भारत में साथियों 17% जनसंख्या निवास करती है, इस चीज़ को याद रखिएगा। चलिए समझते हैं साथियों इस चीज़ को। तो भारत का जो क्षेत्रफल है वह कितना है साथियों, तो याद रखेंगे बत्तीस लाख साथियों बत्तीस लाख सतासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर के आसपास क्या है साथियों भारत का क्षेत्रफल है। इसमें कोई डाउट किसी को नहीं होगा। जो संसार के समस्त क्षेत्रफल के स्थलीय भाग का लगभग कितना प्रतिशत है, तो 2.4% है। ठीक है, जबकि भारत में संपूर्ण विश्व का लगभग सोलह पॉइंट इक्यावन प्रतिशत जनसंख्या क्या करती है साथियों, निवास करती है। तो देख सकते हैं आप लोग कितना ही इंपॉर्टेंट है। और सबसे इंपॉर्टेंट डाटा आप सभी को कहीं ना कहीं पता ही होगा कि साथियों अभी हाल ही में एक रिपोर्ट आया है जिसमें चाइना को, चीन को पीछे कर दिया है जनसंख्या में भारत। तो यह साथियों आप लोगों को पता होगा। ठीक है, जो कि उम्मीद हम लोग सभी लोग कर रहे थे कि भारत की जिस जो जनसंख्या बढ़ रही है जिस गति से, तो 30 तक हम लोग सब टारगेट लेकर चल रहे थे, लेकिन इतना जल्दी बढ़ जाएगा यह किसी को भी उम्मीद नहीं था। और यह भारत जो है अब पूरे विश्व का सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला क्षेत्र, जनसंख्या वाला देश बन गया साथियों। तो इस चीज़ को भी आप लोग याद रखेंगे। उसके पश्चात है साथियों निकटतम सही उत्तर बी है, जबकि वर्तमान संदर्भ में लगभग साथियों 17.5% है, यह भी याद रखेंगे। नेक्स्ट प्रश्न कह रहा है आपका कि भारतीय प्रमाणित समय एवं ग्रीनविच मध्य समय में अंतर पाया जाता है। आप सभी को पता होना चाहिए प्रमाणिक समय क्या होता है और ग्रीनविच क्या होता है। अगर नहीं पता है तो हम लोग जब सिलेबस को पढ़ेंगे, जब चैप्टर को पढ़ेंगे तो वहाँ पर चलेंगे। अभी तो ऑब्जेक्टिव कर रहे हैं तो इतना समझाने में काफ़ी टाइम लग जाएगा। साथियों इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, आपका बी हो जाएगा। लगभग साढ़े पाँच घंटा के आसपास क्या रहता है साथियों, आगे रहता है। समझते हैं यहाँ पे तो समझ पाएंगे। भारतीय मानक समय इंडियन स्टैंडर्ड टाइम आईएसटी साथियों बयालीस डिग्री साथियों तीस सेकंड पूर्वी देशांतर से लिया जा रहा है। यह देशांतर रेखा प्रयागराज मिर्जापुर से होकर गुजरती है, यह भी याद रखिएगा। यह कहाँ से गुजरती है आपसे पूछा जाएगा तो याद रखेंगे प्रयागराज से होकर गुजरती है, उत्तर प्रदेश के प्रयागराज के मिर्जापुर से होकर गुजरती है साथियों। और भारतीय मानक समय आईएसटी ग्रीनविच मध्य समय से पाँच घंटा तीस मिनट क्या है तो आगे है, ठीक है। इसी के अंतर क्या होता है साथियों, समय का पता चलता है, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। हुंडू प्रताप निर्मित है, कहाँ पे है तो याद रखेंगे यह सुवर्ण रेखा, ठीक है, स्वर्ण रेखा नदी पर है साथियों, याद रखेंगे, ठीक है। चलिए थोड़ा समझ लेते हैं इनके बारे में भी हम लोग। तो साथियों यहाँ ध्यान दीजिएगा, हुंडू प्रताप रांची से लगभग साथियों 45 किलोमीटर दूरी पर सुवर्ण रेखा नदी पर स्थित है और इसकी ऊंचाई 320 फीट है साथियों, याद रखेंगे। अगर आपको फीट में पूछा जाए तो 320 फीट, अगर मीटर में पूछा जाए तो अंठावन मिनट मीटर याद रखेंगे साथियों इस चीज़ को। भारत का भारत की सर्वोच्च चोटी कौन है साथियों? तो याद रखेंगे भारत की जो सर्वोच्च चोटी है वह है गॉडविन ऑस्टिन, ठीक है, गॉडविन ऑस्टिन है साथियों, याद रखिएगा। चलिए ध्यान दीजिए कि यहाँ पे साथियों हिमालय पर्वत श्रेणी के पर्वतों की ऊंचाई एवं संबंधित देश इस प्रकार है, थोड़ा सा देखिए। सबसे पहले है साथियों माउंट एवरेस्ट, ठीक है, माउंट एवरेस्ट साथियों जो कि नेपाल में है, ठीक है। यहाँ पे आप लोग इसकी लंबाई को ध्यान देते चलेंगे क्योंकि लंबाई ही पूछा जाता है। उसके बाद है साथियों गॉडविन ऑस्टिन, जिसे के टू के नाम से भी जाना जाता है। इसकी लंबाई कितनी है साथियों? तो याद रखेंगे 8611 मीटर है। कंचनगंगा उसके बाद है साथियों कंचनजंगा है साथियों जिसकी आठ हज़ार पाँच सौ अंठावन मिनट मीटर है साथियों, याद रखेंगे। हम मिनट बार बार बोल दे रहे हैं उसके लिए क्षमा चाहेंगे। और यह सभी क्या है साथियों, भारत की है, ठीक है। चलिए यह नेपाल मकालू जो है साथियों ये नेपाल में है, तो इसका क्या हो जाएगा, इसका हो जाएगा साथियों आपका आठ हज़ार चार सौ तिरसठ मीटर, ठीक है। स्पष्ट है कि गॉडविन ऑस्टिन भारत की सर्वोच्च पर्वत चोटी है, ठीक है साथियों। क्या है वह सर्वोच्च पर्वत चोटी? अगर आपसे पूछा जाए कि भारत की सर्वोच्च पर्वत चोटी तो हम गॉडविन ऑस्टिन को करेंगे, इस चीज़ को याद रखेंगे, ठीक है। यह भारत के केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख में है और इस क्षेत्र पर पाकिस्तान का अवैध कब्जा है, तो यह भी आप सभी को याद रखना होगा, ठीक है। चलिए उसके पश्चात नेक्स्ट प्रश्न कह रहा है हिमालय में हिमरेखा निम्न के बीच होती है। साथियों हिमालय में जो हिमरेखा है वह किसके बीच होती है? तो याद रखेंगे 4300 से लेकर साथियों 6000 मीटर पूर्व से में क्या होती है, बीच में होती है। इस चीज़ को याद रखेंगे। चलिए हम लोग समझ लेते हैं। हिमालय के विभिन्न भागों में विभिन्न रेखा स्नो लाइन की ऊंचाई भिन्न भिन्न पाई जाती है साथियों, याद रखना होगा आप सभी को। परंतु औसत हिम रेखा की ऊंचाई उत्तरी भाग पर लगभग साथियों आपको पचपन सौ से छः हज़ार की मीटर के बीच आपको देखने को मिलेगा, ठीक है साथियों। और महान हिमालय के दक्षिण भाग पर लगभग पैंतालीस सौ से छः हज़ार मीटर पाई जाती है, तो यह भी आप सभी को याद रखना होगा। उसी के पश्चात कह रहा है कि इसी प्रकार पश्चिम हिमालय की औसत हिम रेखा साथियों आपको अंठावन सौ तथा पूर्वी हिमालय में साथियों आपको तैंतालीस सौ पाई जाती है। तो ये सभी चीज़ आप लोगों को याद रखना होगा, किस ओर कितना कितना लंबाई है, इन चीज़ों को थोड़ा सा आप लोग याद रखेंगे तो काफ़ी आपको हेल्पफुल होगा साथियों। उसके नेक्स्ट कह रहा है आपका कि हिमालय का पर्वत पदीय प्रदेश है, वह कौन सा है, तो याद रखेंगे वह आपका शिवालिका हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा, शिवालिका हो जाएगा। चलिए जानते हैं नेक्स्ट आगे। चलिए ध्यान दीजिएगा साथियों, हिमालय का पर्वत पदीय प्रदेश शिवालिका श्रेणी के दक्षिण भाग पर स्थित है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये हिमालय की सबसे दक्षिण श्रेणी है और साथियों याद रखेंगे शिवालिका के उत्तरी ढालों तथा लघु हिमालय के दक्षिणी ढाल के मध्य अनेक चौरस तल वाली संरचनात्मक घाटी स्थित है, तो यह भी याद रखिएगा। लेकिन आपसे यहाँ पे पूछा जा सकता है साथियों कि हिमालय के सबसे दक्षिणी श्रेणी में कौन सी है, या फिर ऐसे आपसे पूछा जाता है, तो याद रखेंगे साथियों हिमालय की जो सबसे दक्षिणतम श्रेणी है वह शिवालिका है, याद रखिएगा, यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चलिए शिवालिका श्रेणी का निर्माण कब हुआ था साथियों, तो याद रखेंगे इसका सही आंसर आपका सेनोजोइक हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, सेनोजोइक हो जाएगा साथियों, याद रखिएगा। चलिए जान लेते हैं थोड़ा सा हम लोग इसके बारे में भी। साथियों शिवालय का ब्राह्मण हिमालय का निर्माण आज से लगभग साथियों कह सकते हैं हम लोग कि फाइव साथियों पाँच से वन पॉइंट पाँच से साथियों एक पॉइंट सात मिलियन वर्ष पूर्व क्या हुआ था साथियों, तो पिलोसियन अर्थात सेनोजोइक युग में हुआ था, ठीक है। हम लोग पढ़ेंगे साथियों आगे कौन-कौन से युग आए थे, प्रायद्वीपीय पठार कैसे बने थे, प्रायद्वीपीय भारत का निर्माण किस प्रकार से हुआ था, तो ये सब जब पढ़ेंगे साथियों, चट्टानों का निर्माण किस प्रकार से हुआ था, तब आपको वहाँ पे ये चीज़ पढ़ने को मिलेगा, ठीक है। चलिए भारत के अतिरिक्त प्रायद्वीपीय पर्वत निर्मित हुआ वो कहाँ हुए हैं साथियों, तो आपको सेनोजोइक महाकाल में हुए हैं, महाकल्प में हुए हैं साथियों, याद रखेंगे, ठीक है। चलिए उसके पश्चात नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है आपका कि छोटा नागपुर पठार जो है वह कहाँ है साथियों, तो एक अंग, अंग घीर है साथियों, अंग, अंग्र घीर है साथियों, याद रखेंगे कहाँ है, अंग्र घीर।
थोड़ा सा हम लोग जान लेते हैं छोटा नागपुर पठार के बारे में, क्योंकि ये जो साथियों पठार है बहुत ही फेमस है और लगभग हमेशा पूछे जाते हैं, चाहे आप किसी भी एग्जाम का तैयारी कर रहे हो। साथियों छोटा नागपुर पठार में विभिन्न ऊंचाई के पठार का क्रम मिलता है और मध्य पश्चिमी भाग पर पाटभूमि स्थित है, जिसकी अधिकतम ऊंचाई साथियों हम लोग ग्यारह सौ मीटर मिलते हैं। इस पठार की प्रत्येक दिशा में सोपान मिलते हैं और पठार में ढाल तीव्र सरको स्कॉर्पो के रूप में पाए जाते हैं। अतः यह अंग्र भीड़ है साथियों, याद रखना होगा हम सभी को। आपसे पूछा जा सकता है कि अंग्र भीड़ कौन सा पठार है, तो आपको याद रखना होगा छोटा नागपुर का पठार है साथियों। ठीक है, चलिए भारत में भू आकारों की रचना के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर मनन कीजिए। साथियों आपसे कहा जा रहा है मनन करने हेतु, तो कौन सा हो जाएगा? क्या रचनात्मक दृष्टि से मेघालय पठार दक्कन पठार का ही विस्तारित भाग है, या फिर कश्मीर घाटी की रचना एक सभिनीय में होती है साथियों, या फिर गंगा मैदान की रचना एक अंतर्गत में हुए हैं, या फिर साथियों हिमालय की उत्पत्ति साथियों उत्पत्ति भारतीय प्लेट, यूरोपीय प्लेट तथा चीनी प्लेट के त्रिकोणीय अभिसरण के साथियों फलस्वरूप हुए हैं। साथियों इसमें से कौन सा कथन सही हो जाएगा? क्या एक, दो तथा तीन, क्या एक, तीन तथा चार, एक तथा तीन, दो तथा चार, कौन सा सही होगा? साथियों इसका सही प्रश्न आपका सही आंसर हो रहा है ऑप्शन नंबर ए, एक, दो तथा तीन इसका सही आंसर हो रहा है साथियों। तो याद रखेंगे इसका सही आंसर क्या हो रहा है, एक, दो तथा कितना हो रहा है साथियों, याद रखिएगा एक, दो तथा तीन हो रहा है, मतलब ये तीनों कथन क्या है, सही हैं। चलिए आगे हम लोग चल लेते हैं, उससे पहले हम लोग थोड़ा सा तथ्यों को जान लेते हैं। मेघालय पठार प्रायद्वीपीय पठार की बहिर्दार्शीय आउटलाइनर है साथियों, याद रखिएगा, आपसे पूछा जा सकता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और यह समतल भूमि है जो भ्रमश के कारण भारतीय प्रायद्वीप से मालदा मैप द्वारा पृथक हो गया है साथियों, याद रखिएगा। किस कारण से हो गया है तो आप यहाँ पे अब बता पाएंगे साथियों। कथन ए सही है, कश्मीर घाटी की रचना हिमालय की सम भिन्नति से हुई है, याद रखेंगे। स्वेस के अनुसार गंगा में गंगा के विशाल मैदान की उत्पत्ति तब हुई थी जब प्रायद्वीपीय के दृढ़ भूखंडन ने हिमालय के दक्षिण की ओर प्रसार किया था साथियों, प्रसार को रोका था, याद रखेंगे साथियों। हिमालय के उच्च वलनों के समक्ष एक अग्रगर्त फोरडीप पैदा हो गया था और यह अग्रगर्त एक विशाल भू भूनत्ति की भांति हिमालय से निकलने वाली नदियों द्वारा नियंत्रण लाए गए थे, याद रखना होगा हम सभी को। ठीक है साथियों, तो यह था आपका थोड़ा सा हम लोग यहाँ पे और भी कुछ है उसको भी जान लेते हैं।
साथ ही आपको याद रखना होगा कि अवसादों से यह अंतर्गत धीरे धीरे भरता रहा और बाद में इसी में विशाल मैदान का निर्माण हुआ। अंततः कह सकते हैं हम लोग कि कथन तीन सही है। हिमालय की उत्पत्ति साथियों भारतीय प्लेट और यूरेशियन प्लेट की टक्कर से हुई है, तो याद रखिएगा। चीनी प्लेट का विवरण प्लेट टेक्टोनिक सिद्धांत में नहीं है, यह भी हम लोगों को याद रखना होगा साथियों। अर्थात कथन नंबर चार जो था वह गलत था। ठीक है, तो ये था साथियों आपका प्रश्न नंबर आपका बारह है साथियों कि निम्न में से कौन सा मेघालय पठार का अंश नहीं है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है साथियों और इसका सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए भुवन पहाड़ियाँ। ठीक है साथियों, भुवन पहाड़ियाँ हो जाएगा, याद रखेंगे। चलिए जान लेते हैं। भुवन पहाड़ियाँ मीजो हिल्प मीजो हिल्स के भाग हैं साथियों, जो पूर्वोत्तर हिमालय का अंग है। बहुत इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछा जा सकता है, या फिर साथियों इस क्लास के बाद आप इतना तो कम से कम जान पाओगे कि अपना भारत कहाँ कहाँ पे स्थित है, अपने भारत का कौन कौन सा क्षेत्र में कौन कौन से पहाड़ी हैं, इन चीज़ों को जान पाएंगे। तो साथियों बहुत इंपॉर्टेंट है। जबकि गारो खासी और जयंती पहाड़ी मेघालय के पठार से के भाग में है, तो याद रखिएगा साथियों। हम लोग बहुत अच्छे ढंग से चलेंगे। एक बार आपका अच्छे ढंग से बीपीएससी हो जाए फिर हम लोग सिलेबस को भी कवर करेंगे, बहुत ही अच्छे ढंग से सिलेबस को करेंगे साथियों। वहाँ पे हम लोग मैप के माध्यम से समझेंगे, सारे हिमालय को समझेंगे साथियों, हम लोग पूर्व पूरा पर्वत पठार को समझेंगे, नदियों को समझेंगे, सब कुछ समझेंगे, अपवाद तंत्र को समझेंगे। इल्मेनाइट जो कि भारतीय तटीय रेखा के साथ व्यापक रूप से वितरित है, जिसका खनिज है साथियों, इसका खनिज क्या हो जाएगा, तो इसका हो जाएगा साथियों टाइटेनियम, याद रखेंगे टाइटेनियम हो जाएगा। ठीक है, चलिए जान लेते हैं थोड़ा सा साथियों। इल्मेनाइट, इल्मेनाइट का साथियों आप फॉर्मूला इस प्रकार से देख लेंगे। ठीक है, एवं रूराइट टाइटेनिक के दो प्रमुख खनिज है साथियों। एक खनिज भारत के तटीय क्षेत्र में सौराष्ट्र तट जो कि गुजरात से लेकर दीघा तट पश्चिम बंगाल के विस्तृत क्षेत्र में पाया जाता है। तो इस चीज़ को आप लोग याद रखिएगा, आप सभी से रिक्वेस्ट है। भारत की तट रेखा है वह क्या है साथियों, तो भारत की जो तट रेखा है उससे पहले हम लोग तथ्यों को समझ लेते हैं, क्योंकि आपका यहाँ पे आंसर कुछ नहीं दिया गया है, अर्थात इसमें बीपीएससी को कंफ्यूजन है, इसलिए इसको हम लोगों को क्या करना होगा, तो तथ्य को समझना होगा। भारत की जो मुख्य भूमि से लगे कुछ तट की लंबाई है साथियों वह है आपका साथियों याद रखेंगे पाँच हज़ार चार सौ बाईस पॉइंट छः किलोमीटर है। मुख्य भूमि से दूर कुल तट की लंबाई साथियों कितना है, तो आप याद रखेंगे दो हज़ार चौरानवे मीटर है। और साथियों भारत की संपूर्ण तटरेखा अर्थात द्वीपों के साथ अगर बात की जाए तो आपका कितना हो जाएगा सात हज़ार पाँच सौ सोलह पॉइंट छः किलोमीटर। अतः कोई भी विकल्प साथियों सही नहीं है। आप यहाँ पे देख सकते हैं इस प्रकार का कोई भी यहाँ पे विकल्प नहीं दिया गया है, इसलिए साथियों इसमें कंफ्यूजन था और हम लोग तथ्यों के माध्यम से इस कंफ्यूजन को दूर कर लिए। चलिए नेक्स्ट प्रश्न कह रहा है कि महाराष्ट्र एवं कर्नाटक में पश्चिमी घाट डैश कहलाते हैं, वह क्या है साथियों? तो याद रखेंगे वह आपका सह्याद्री हो जाएगा साथियों, याद रखेंगे सह्याद्री हो जाएगा, याद रखना होगा आप सभी को, ठीक है। चलिए महाराष्ट्र एवं कर्नाटक में पश्चिमी घाट क्या कहलाते हैं? सह्याद्री कहलाते हैं। चलिए जान लेते हैं सह्याद्री के बारे में। साथियों पश्चिम घाट को महाराष्ट्र, गोवा व कर्नाटक में सह्याद्री के नाम से जाना जाता है, जो कि बहुत ही ऐसे स्टूडेंट होंगे जो जानते होंगे, लेकिन बहुत सारे ऐसे मित्र होंगे जो नहीं जानते होंगे। साथियों इसकी जो ऊंचाई है, इसकी औसत ऊंचाई कितनी है? तो लगभग 1200 मीटर है साथियों, यह भी याद रखना होगा। केरल में इसे साथियों सर्वा सर्वा पर्वतम के नाम से जाना जाता है, तो नाम याद रखिएगा, आपसे पूछा जा सकता है साथियों कि सह्याद्री जो है वह केरल में उसको किस नाम से जाना जाता है, इस प्रकार का भी आपसे प्रश्न पूछा जाएगा और वहां पे आप कंफ्यूज हो जाएंगे कि साथियों सह्याद्री को जब पश्चिमी घाट महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक में सह्याद्री कहा जाता है तो जाहिर सी बात है कि भारत के ही क्षेत्र है साथियों केरल, तो यहाँ पे भी यही कहा जा सकता है। इस प्रकार से आप लोग मंथन करने लगेंगे और आपका आंसर हो जाएगा गलत, इसलिए आप लोग नाम को याद रखेंगे, हर क्षेत्र में उसको अलग अलग नाम से हर चीज़ को बुलाया जाता है साथियों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है आपका वह दर्रा जो सर्वाधिक ऊंचाई में अवस्थित है, बहुत इंपॉर्टेंट है साथियों, याद रखिएगा, वह दर्रा जो सर्वाधिक ऊंचाई में स्थित है। इससे पहले हम साथियों आपको आंसर बताने से पहले थोड़ा सा हम क्या करेंगे साथियों, आपको तथ्य बताना चाहेंगे, क्योंकि दर्रा थोड़ा सा टेक्निकल टाइप का हो जाता है, दर्रा सब लोग नहीं समझ पाते हैं, इसलिए शुरुआत में हम भी नहीं समझ पाते थे दर्रा क्या है कैसे है। साथियों दिए गए विकल्पों में नाथुला सर्वाधिक ऊंचाई में अवस्थित है साथियों, याद रखिएगा, ठीक है, नाथुला सर्वाधिक ऊंचाई में अवस्थित है। नाथुला की ऊंचाई जो है साथियों वह कितना है, तो याद रखिएगा चौदह हजार चार सौ पचास फीट और साथियों चार हजार साथियों चार हजार चार सौ चार मीटर है। अगर मीटर में बात किया जाए तो मीटर भी आप बताएंगे, फीट में बात किया जाए तो फीट भी बताएंगे। साथियों जोजिला की ऊंचाई लगभग कितना है, तो याद रखेंगे ग्यारह हजार पाँच सौ अठहत्तर फीट है। रोहतास दर्रा ऊंचाई कितनी है साथियों, तो तेरह साथियों याद रखेंगे आपको ए साथियों इसका सही हो जाएगा आपका तीन हजार नौ सौ अठहत्तर मीटर। इस प्रकार से आप लोग याद रखेंगे। खैबर दर्रा बहुत ही फेमस दर्रा है साथियों, खैबर दर्रा। खैबर दर्रा की ऊंचाई आपको 3510 फीट है, परंतु भारत की सर्वाधिक ऊंचाई में अवस्थित दर्रा कौन सा है साथियों, तो याद रखेंगे इसका सही आंसर हो जाएगा आपका यांगजी दीवान, जो कि साथियों 5890 मीटर की ऊंचाई पर है। साथियों विकल्प में उपयुक्त में से कोई भी नहीं है, अतः इस प्रश्न का सही उत्तर ऑप्शन नंबर ई दिया गया है। तो साथियों यहाँ पे आपको समझ में आ गया एक एक करके कि वह दर वह दर्रा जो भारत के सबसे उच्च ऊंचाई पर अवस्थित है। तो आपको समझ में आ गया साथियों किसमें से कोई नहीं है, और हम लोग एक एक करके सभी के बारे में भी जान गए हैं कि किसका किसका क्या ऊंचाई है, ठीक है। तो इस प्रकार से होता है साथियों समझने का तरीका। चलिए, लक्षद्वीप टापू अवस्थित है साथियों, ये तो सबको पता ही होगा, हंड्रेड परसेंट पता होगा, और इसका सही आंसर आपका दक्षिणी पश्चिमी भारत में है, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे हम लोग बात करें तो साथियों लक्षद्वीप अरब सागर में द्वीपों का समूह, यह भारत का केंद्र शासित प्रदेश भी है साथियों, और इसका कुल क्षेत्रफल की अगर बात की जाए साथियों तो 32 वर्ग किलोमीटर है, ठीक है। यहाँ पे आप लोग ध्यान दीजिएगा, 32 वर्ग किलोमीटर है। लक्षद्वीप के अधिकांश द्वीप प्रवाल उत्पत्ति है और लक्षद्वीप समूह में द्वीपों की कुल संख्या की अगर बात की जाए तो वह 36 है साथियों, जबकि इनमें से केवल 10 ही आबाद हैं, याद रखिएगा यह भी। इन 36 में से साथियों सिर्फ 10 है जहां पे लोग रह सकते हैं, आ जा सकते हैं। लक्षद्वीप के सबसे उत्तरी द्वीप समूह को अमीन द्वीप और सबसे दक्षिणी द्वीप को निमी मिनिकाय कहते हैं, ठीक है। तो इस चीज़ को आप लोग याद रखिएगा, दो इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है, ठीक है। साथियों मिनिकाय शेष द्वीपों से 9 डिग्री चैनल द्वारा पृथक होता है। अब आप सब कंफ्यूज होंगे कि चैनल क्या होता है, ठीक है। साथियों काल्पनिक रेखा के प्रकार से चैनल होता है जो एक कह सकते हैं हम लोग कि समुद्री क्षेत्र में एक देश से दूसरे देश का बंटवारा करता है, ठीक है। साथियों आगे हम लोग समझते हैं, हम एकदम आसान शब्दों में बता रहे हैं, जब हम लोग चैनल को पढ़ेंगे तो वहाँ समझेंगे। कारावती लक्षद्वीप की राजधानी है जो कारावती द्वीप पर ही स्थित है। तो इस प्रकार से आप चीज़ों को समझिएगा। द्वीप का समूह लक्षद्वीप साथियों क्या है, तो याद रखेंगे प्रबल उत्पत्ति का है। क्या है? प्रबल उत्पत्ति का है साथियों। ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो रहा है। साथियों नेक्स्ट कह रहा है आपका लक्षद्वीप में कितने द्वीप हैं, तो अभी जस्ट हम लोग देख लिए हैं साथियों कि लक्षद्वीप में जो है वह छत्तीस हैं, जिनमें से दस मात्र क्या है, जीवित हैं, मतलब कह सकते हैं रहने योग्य है। चलिए उसके बाद कह रहा है कि विदर्भ एक प्रादेशिक नाम है, भारत है में है, और यह आपका क्या हो जाएगा, तो महाराष्ट्र का अंग है, ठीक है। क्या था साथियों, फिर से बता देते हैं, विदर्भ एक प्रादेशिक नाम है जो कि भारत में है। यह विदर्भ कहाँ हो जाएगा, तो आपका कह सकते हैं कि महाराष्ट्र का अंग है। चलिए जान लेते हैं, विदर्भ महाराष्ट्र राज्य का उत्तरी पूर्वी प्रादेशिक क्षेत्र है। तो इस चीज़ को आप लोग समझते चलेंगे तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा फायदा होगा। चलिए कहते हैं आगे के प्रश्न की ओर हम लोग बढ़ते हैं। साथियों नेक्स्ट प्रश्न आपका कह रहा है, निम्नलिखित में से किस राज्य में सर्वाधिक क्षेत्र वनों के अंतर्गत पाया जाता है? साथियों इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर आपका Arunachal Pradesh, option number D सही होगा। चलिए जान लेते हैं तथ्यों को। साथियों भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2017 के अनुसार अरुणाचल प्रदेश राज्य का सर्वाधिक क्षेत्र वनों के अंतर्गत आता है। भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2017 के अनुसार सर्वाधिक वन क्षेत्र वाला राज्य मध्य प्रदेश, याद रखेंगे साथियों। वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार निम्न राज्यों में वन क्षेत्र कुल भौगोलिक क्षेत्र का प्रतिशत इस प्रकार है। सबसे पहले साथियों मध्य प्रदेश, जिसका साथियों याद रखेंगे सात हजार क्या हो जाएगा आपका साथियों, याद रखेंगे सतहत्तर हजार चार सौ तिरपन वर्ग किलोमीटर। इसका प्रतिशत अगर मान निकाला जाए तो आप देख सकते हैं 25.14% होगा। उसी के पश्चात अरुणाचल प्रदेश है साथियों छियासठ हजार चार सौ इकतीस वर्ग मीटर है और इसका साथियों आपका 79.33% देखने को मिलता है। साथियों छत्तीसगढ़ का जो है वह आपका है पचपन हजार पाँच सात सौ सत्रह वर्ग किलोमीटर और साथियों इसका जो है वह आपको इकतालीस पॉइंट इक्कीस प्रतिशत क्षेत्र में वन देखने को मिलता है। उड़ीसा की बात की जाए बावन हज़ार एक सौ छप्पन वर्ग किलोमीटर और तैंतीस पॉइंट पचास प्रतिशत इसका वन क्षेत्र है। महाराष्ट्र की बात की जाए तो याद रखेंगे साथियों आपका इसका सोलह पॉइंट इक्यावन प्रतिशत है। तो इस प्रकार से आप लोग वर्ग किलोमीटर और उसका वन का क्षेत्र याद रखेंगे। आपसे कुछ भी पूछा जा सकता है, हो सकता है आपसे यहाँ पे कह सकते हैं कि आपसे यहाँ पे साथियों अरुणाचल प्रदेश की जगह कुछ और ऑप्शन में दे दिए, तो इस प्रकार से आप लोग थोड़ा सा रेडी रहेंगे। निम्नलिखित में से किस पहाड़ी पर पूर्वी घाट पश्चिमी घाट से मिलती है? बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका सही आंसर आपका देखने को मिलेगा साथियों नीलगिरी पहाड़ी। सब लोग जानते होंगे नीलगिरी पहाड़ी के बारे में। चलिए एक बार हम लोग देख लेते हैं। नीलगिरी पहाड़ी साथियों भारतीय प्रायद्वीप के पूर्वी घाट तथा पश्चिमी घाट के मिलन बिंदु पर स्थित है। ठीक है साथियों, इस प्रकार से आप लोग समझ सकते हैं। तो इस प्रकार से आप लोग समझते हैं, यह क्या हो गया आपको पूर्वी घाट हो गया, यह पश्चिमी घाट हो गया। ठीक है, तो इस प्रकार से आप लोग समझिएगा। नीलगिरी पहाड़ी को ब्लू माउंटेन भी कहा जाता है, तो यह भी याद रखेंगे, आपसे पूछा जाएगा साथियों कि ब्लू माउंटेन किसे कहा जाता है, तो नीलगिरी पहाड़ी को ही कहते हैं। इसकी सर्वाधिक ऊंचाई चोटी है साथियों लगभग 2600 साथियों सैंतीस मीटर की ऊंचाई है। ठीक है, तो याद रखेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। साथियों हम कैसा पढ़ा रहे हैं, क्या समझ में आ रहा है आप लोगों को, ज़रूर कमेंट के माध्यम से बताएं। ठीक है, आप सभी से रिक्वेस्ट है कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं, ताकि हमें पता चलता है कि हम जो पढ़ा रहे हैं शायद अच्छा पढ़ा रहे हैं या नहीं पढ़ा रहे हैं, आपको पसंद आ रहा है या नहीं आ रहा है। साथियों क्योंकि एक कॉमेंट ही है जो हम लोगों को बात करने का माध्यम है, हम लोगों का कम्युनिकेशन का माध्यम है, तो आप लोग ज़रूर से ज़रूर कॉमेंट करा करें, आप सभी से रिक्वेस्ट है। कन्याकुमारी से सटी पहाड़ियाँ हैं, कौन सा है? तो साथियों याद रखेंगे कन्याकुमारी से जो सटी पहाड़ी है वह गार्डन पहाड़ी है, याद रखेंगे गार्डन पहाड़ी है साथियों, याद रखेंगे। चलिए, पश्चिमी घाट पर्वत हिमालय के बाद भारत की दूसरी सबसे लंबी पर्वत श्रेणी है। ठीक है, क्या है? सबसे लंबी पर्वत श्रेणी है। इसकी लंबाई करीब 1500 किलोमीटर है। इसमें इसे सह्याद्री के नाम से भी जाना जाता है। साथियों अभी हम लोग जस्ट ऊपर के सेक्शन में देखे थे कि सह्याद्री किसे कहा जाता है, तो आप यहाँ पे देख रहे होंगे सह्याद्री इसे ही कहा जाता है।
नीलगिरी पहाड़ी एक स्थलाकृति घाट है, ठीक है, जहां पूर्वी घाट एवं पश्चिमी घाट पर्वतों से मिलते हैं साथियों। नील और याद रखेंगे, ठीक है साथियों, नीलगिरी का सर्वोच्च शिखर पूछा जा रहा है आपसे, तो याद रखेंगे दो बाट्टा है, ठीक है, दोधा बेट्टा है साथियों, याद रखेंगे, जो दक्षिण भारत का दूसरा सर्वोच्च शिखर है। दक्षिण भारत की सर्वोच्च शिखर साथियों आपसे अन्नामलाई पर्वत चोटी पूछा जाएगा, ठीक है, दक्षिण की, क्योंकि दक्षिण की ओर है साथियों तो तमिल, उधर तमिल भाषा है, आप सभी को पता होगा, इसलिए थोड़ा सा इस प्रकार से नाम है, आपको याद रखना होगा। यह नीलगिरी पहाड़ी के दक्षिण में है साथियों। अन्नामलाई के दक्षिण में कार्डेमम इलायची की पहाड़ी है साथियों, इसे कार्डेमम को इलायची कहा जाता है, इलायची की पहाड़ी है। और साथियों यह कन्याकुमारी के नज़दीकी में स्थित है, तो इस प्रकार से आप लोग याद रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे कह रहा है आपका प्रश्न वह है कि क्षेत्रफल के क्रम में भारत के तीन बड़े राज्य बताएं। साथियों क्षेत्रफल के क्रम में भारत के जो तीन बड़े राज्य हैं वह आप देख सकते हैं। सबसे पहला आपका देखने को मिलेगा राजस्थान, क्षेत्रफल के बात की जा रही है, जनसंख्या की नहीं, याद रखिएगा। फिर आपसे मध्य प्रदेश और थर्ड में आपका महाराष्ट्र आता है साथियों, याद रखेंगे, ठीक है। तो इसको ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं होगी, आप लोग इस चीज़ को समझ पा रहे होंगे, ठीक है। आप आपसे बीपीएससी में यह इसका क्षेत्रफल नहीं पूछा जाएगा, ठीक है। जहां जब आप राजस्थान का पीसीएस दे रहे होंगे, मध्य प्रदेश महाराष्ट्र का पीसीएस दे रहे होंगे, तब आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। चलिए, भारत में जनसंख्या के अनुसार तीसरी एवं क्षेत्रफल में बारहवां राज्य कौन है साथियों, याद रखेंगे वह आपका बिहार हो गया साथियों, याद रखेंगे, ठीक है। तो याद रखेंगे, यह इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे कह रहा है आपसे, वह जान लेते हैं हम लोग कि साथियों बिहार जो है वह जनसंख्या की दृष्टि से भारत का तीसरा सबसे बड़ा राज्य है तथा क्षेत्रफल की दृष्टि से यह बारहवां राज्य है। तेलंगाना के गठन के बाद क्षेत्रफल की दृष्टि से बिहार का स्थान तेरहवां हो गया था, परंतु साथियों जम्मू कश्मीर के पूर्ण गठन के पश्चात बिहार का स्थान पुनः बारहवां हो गया, ठीक है। तो इस प्रकार से आप लोग चीज़ों को याद रखिएगा। भारत में निम्नलिखित भागों में द्रविडियन प्रजाति मुख्यतः कहाँ सांकेतिक है या फिर कहाँ पाई जाती है साथियों, इसका सही आंसर आपका दक्षिण भारत की ओर पाए जाते हैं, याद रखेंगे, ठीक है। चलिए समझ लेते हैं थोड़ा सा साथियों, द्रविडियन प्रजाति जो है वो मुख्य रूप से भारत के दक्षिणी भाग में सांकेतिक है, ठीक है। ये द्रविड़ भाषा परिवार से संबंधित हैं। इनमें तमिल, कन्नड़, मलयालम, तेलुगु और तुलु प्रमुख द्रविड़ प्रजाति के लोग भारत तथा दक्षिण पूर्वी भारत में भी बिखरे हुए हैं। तो इस प्रकार से आप लोग डाटा को याद रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे है, चलिए साथियों ध्यान देंगे। नेक्स्ट कह रहा है आपका कि निम्नलिखित में से किस राज्य में जनजातीय समुदाय की पहचान नहीं की गई है। बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसका सही आंसर हो जाएगा साथियों हरियाणा, ठीक है।
समझते हैं थोड़ा सा इसके बारे में हम लोग। चलिए ध्यान दीजिएगा यहाँ पे साथियों, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली तथा पांडुचेरी में जनजाति समुदाय की जो पहचान थी साथियों वह नहीं की गई थी। तो याद रखिएगा इस चीज़ को आप लोग, ठीक है। भील जाति कहाँ पाई जाती है साथियों? भील जाति जो है वो आपको महाराष्ट्र में पाई जाती है, याद रखिएगा, ठीक है। कहाँ पाई जाती है? महाराष्ट्र में पाई जाती है। भील जनजाति भारत के गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना सहित कर्नाटक, त्रिपुरा एवं राजस्थान प्रांतों में क्या करती है साथियों? तो याद रखेंगे अधिवासित होती है, या फिर साथियों हम कह सकते हैं कि वहाँ पे पाई जाती है, ठीक है। निम्नलिखित में से जन निम्नलिखित में से जनजाति और राज्य की कौन सी जोड़ी सही नहीं है? साथियों याद रखिएगा, जोड़ी पूछा जा रहा है आपसे। इसका सही जोड़ी हो जाएगा साथियों आपका ऑप्शन नंबर डी टोडा केरल, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही जोड़ी हो जाएगा टोडा केरल। साथियों चलिए इसको हम लोग थोड़ा सा विस्तार से समझ लेते हैं, ठीक है। तो देखिए साथियों, दिए गए विकल्पों के अनुसार सबसे पहला था साथियों आपके सामने भील, जो कि गुजरात, कर्नाटक, मध्य प्रदेश एवं राजस्थान में पाए जाते हैं। दूसरा था गद्दी, जो कि हिमाचल प्रदेश एवं जम्मू कश्मीर में पाए जाते हैं। कोटा, जो कि तमिलनाडु में, और टोडा, जो कि तमिलनाडु क्षेत्र में पाए जाते हैं साथियों। यह सब जनजाति टोडा तमिलनाडु की जनजाति है साथियों, याद रखेंगे। इस प्रकार से आपका ऑप्शन नंबर डी क्या होता है, सही होता है, ठीक है। चलिए आगे हम लोग बात करें तो निम्नलिखित में से नगरों में अलकनंदा एवं भागीरथी कहाँ मिलकर गंगा नदी बनताती है? साथियों बहुत इंपॉर्टेंट है और इसका सही आंसर आपका हो जाएगा देवप्रयाग। साथियों देवप्रयाग से ही निकलकर गंगा नदी बनती, याद रखेंगे। इससे पहले ये गंगा नहीं होती है, इससे पहले यह अलकनंदा के नाम से जानी जाती है, भागीरथी के नाम से जानी जाती है, ठीक है। देवप्रयाग कहाँ है साथियों, तो आप सभी को पता होगा, कमेंट में जरूर बताइएगा, ठीक है। चलिए, देवप्रयाग उत्तराखंड के टिहरी गढ़वाल जिले में स्थित प्रसिद्ध तीर्थ स्थल है। क्या है साथियों, यह बहुत ही फेमस तीर्थ स्थल है और यह अलकनंदा तथा भागीरथी नदियों के संगम पर स्थित है। इस संगम स्थल के बाद से नदी को गंगा के नाम से जाना जाता है साथियों, और देवप्रयाग उत्तराखंड के पंच प्रयागों में से एक है। तो इस प्रकार से आपको सीखने को मिला साथियों कि गंगा नदी का उद्भव कहाँ से होता है। चलिए, भारत में यरलुंग जगबो नदी को किस नाम से जाना जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका सही आंसर हो जाएगा ब्रह्मपुत्रा, ठीक है। ब्रह्मपुत्रा को साथियों भारत में यरलुंग जगबो नदी के नाम से जाना जाता है। चलिए जान लेते हैं इसके बारे में भी हम लोग, तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पे साथियों, भारत में यगरुंग यग यरलुंग जगबो जियांग नदी को ब्रह्मपुत्र नदी के नाम से जाना जाता है। साथियों यह नदी तिब्बत में सांपो तथा बंगाल में जमुना कहलाती है, तो यह भी याद रखेंगे, आपसे पूछा जा सकता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है तेल नदी निम्नलिखित में से, साथियों तेल नदी निम्नलिखित में से नदियों में से किसकी सहायक नदी है? साथियों याद रखेंगे इसका सही आंसर वैसे बताया जा रहा है उपयुक्त में से एक से अधिक या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं, अर्थात ऑप्शन नंबर ई कहा जा रहा है। उससे पहले हम लोग थोड़ा कथन को समझ लेते हैं। साथियों तेल नदी महानदी की प्रमुख सहायक नदी है। किसकी है? महानदी की प्रमुख सहायक नदी है। यह ओडिशा राज्य की प्रमुख नदी है साथियों। और महानदी की अन्य सहायक नदियों में शिवनाथ, जोंग, हेम, हेंसदो, ईव, माउंड आदि यह क्या है साथियों प्रमुख है। इस प्रकार से आप समझ सकते हैं कि साथियों महानदी का यहाँ पे ऑप्शन नहीं दिया गया है। इस प्रकार से आपका ऑप्शन नंबर ई इनमें से कोई नहीं सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे हम लोग बात करें निम्नलिखित में कौन सी नदियां बंगाल की खाड़ी में गिरती है। साथियों बंगाल की खाड़ी में वैसे तो बहुत सारी नदियां गिरती हैं, लेकिन यहाँ पे पूछा जा रहा है निम्नलिखित में से कौन सी गिरती है, तो याद रखेंगे इसका सही आंसर आपका हो जाएगा साथियों ऑप्शन नंबर डी, ए और बी, मतलब साथियों गंगा, ब्रह्मपुत्रा और गोदावरी, उसके पश्चात महादेवी, कृष्णा एवं कावेरी। ये जो छह नदियां हैं साथियों यह कहाँ गिरती है? तो बंगाल की खाड़ी में गिरती है। चलिए जान लेते हैं हम लोग। साथियों यहाँ पे देख सकते हैं गंगा, ब्रह्मपुत्र, गोदावरी, महानदी और कृष्ण, कावेरी, पन्नार, स्वर्णरेखा और साथियों ब्रह्मणी बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली प्रमुख नदियाँ है। तो इस प्रकार से आपसे पूछा जाए कि बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियों का नाम बताएं या फिर आप सुमेलित करें, मिलान करने को दे दिया जाएगा, तो आप याद रखेंगे। चलिए निम्नलिखित में से गंगा नदी घाटी का भाग कौन सी उपनदी है? साथियों इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर दे रहा है साथियों ऑप्शन नंबर ई। उससे पहले थोड़ा सा कथन को समझेंगे साथियों। हम देखिए आपके पूरे हम आपको क्लियर करने का, देखिए सारा बहुत सारे ऐसे होते हैं कि आपको ऑप्शन बता दिया जाएगा ए बी सी, लेकिन जहाँ पे ई है हम तथ्यों को समझाने का प्रयास कर रहे हैं कि ई क्यों होना चाहिए, क्यों नहीं होना चाहिए। तो उम्मीद करते हैं कि आप सबको मेरा यह प्रयास अच्छा लग रहा होगा। ध्यान दीजिएगा, उत्तरी कोयल झारखंड से बहने वाली एक नदी है। सबसे इंपॉर्टेंट बात, जो सोन नदी की एक सहायक नदी है साथियों, और यह सोन नदी के दाहिने तट पर मिलती है। सोन नदी दक्षिण भाग से गंगा नदी में मिलने वाली दूसरी सबसे बड़ी, पहली यमुना थी और दूसरी सोन नदी है, सहायक नदी जो कि पटना से पास गंगा में मिलती है। ठीक है साथियों, आप लोग देखते होंगे। साथियों दक्षिण कोयल नदी झारखंड ओडिशा में प्रभावित होती है और साथियों दक्षिण कोयल नदी उत्तरी कारो नदी के साथ मिलकर क्या बनाती है, तो कोयल नदी के रूप में प्रवाहित होती है, जो ओडिशा राउरकेला के पास शंख नदी में मिलकर क्या करती है, तो ब्राह्मणी नदी के नाम से प्रभावित होती है। इस प्रकार आप लोग समझ रहे होंगे साथियों कि नदियों का मिलन किस प्रकार से होता है और वह एक ही नदी अलग-अलग क्षेत्र में अलग-अलग नाम से किस प्रकार से जाने जाते हैं। यहाँ पे आप इस चीज़ को 100% समझ पा रहे होंगे। साथियों बराबर नदी दामोदर नदी की मुख्य सहायक नदी है, जो कि झारखंड के कोडरमा पहाड़ से निकलकर हजारीबाग से होते हुए दामोदर नदी में मिलती है और साथियों दामोदर हुगली नदी से मिलती है। इस प्रकार बराबर और उत्तरी कोयल गंगा के घाटी की साथियों क्या है उपनदियां हैं। इस तरह प्रश्न का सही उत्तर विकल्प नंबर ए हो जाएगा, जो कि आपका ई हो जाएगा साथियों, सॉरी ई हो जाएगा, जो कि यहाँ पे इस प्रकार का नहीं दिया गया ऑप्शन। ठीक है, चलिए तो इस प्रकार से हम साथियों तथ्यों को बताने का मेरा उद्देश्य यह रहता है कि पूरा कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो जाए। ठीक है, चलिए ध्यान दीजिएगा, सोन और गंगा नदी का संगम बिहार के किस जिले में है? साथियों बिहार के किस जिले में स्थित है? तो याद रखेंगे वह आपका हो जाएगा पटना। ठीक है, क्या हो जाएगा साथियों? आपका पटना हो जाएगा। निम्न में से कौन सा शहर गंगा नदी के किनारे स्थित नहीं है पूछ रहा है, हमें लगा कि है लेकिन नहीं है, तो याद रखेंगे उत्तर काशी जो है साथियों यह गंगा नदी के किनारे में स्थित नहीं है। ठीक है, चलिए साथियों तथ्यों पर ध्यान देंगे। कह रहा है गंगा नदी की प्रधान शाखा भागीरथी है, जो कि उत्तराखंड के उत्तरकाशी जिले के गोमुख नामक स्थान से निकलती है। सभी को पता होगा। देवप्रयाग में भागीरथी व अलकनंदा के संगम से गंगा का निर्माण होता है। और साथियों उत्तरकाशी का संबंध भागीरथी से है, न कि गंगा से। ठीक है, फतेहपुर, भागलपुर व कानपुर गंगा नदी के किनारे में स्थित है, तो यह भी कथन याद रखेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा एक सबसे सूखा स्थान है? सबसे सूखा स्थान की बात की जा रही है तो याद रखेंगे यह आपका लेह हो जाएगा। ठीक है, चलिए जान लेते हैं थोड़ा सा साथियों, भारत में, भारत की जो लेह है, लेह भारत में सबसे कम वर्षा का क्षेत्र है। इस प्रकार से यह भारत का सबसे सूखा स्थल है, यह भी याद रखेंगे। ठीक है, चलिए उसके पश्चात क्या है, अमृतसर एवं शिमला लगभग एक ही अक्षांश पर स्थित हैं। ठीक है, परंतु उनकी जलवायु में भिन्नता का कारण क्या है? साथियों एक ही अक्षांश पर स्थित यह दोनों शहर कह सकते हैं हम लोग कि हैं, परंतु इनकी इनके बीच क्या-क्या भिन्न है, क्या इसकी जलवायु में भिन्नता का कारण है, यह आपसे पूछा जा रहा है। साथियों इसका सही आंसर आपका हो जाएगा उसकी ऊंचाई में भिन्नता है, इस प्रकार से जलवायु में भी भिन्नता पाई जाती है। साथियों ध्यान देंगे, अमृतसर जो है वह आपको 31 डिग्री साथियों 29 मिनट से कह सकते हैं साथियों आपका 32 डिग्री 3 मिनट कहाँ है साथियों, तो नॉर्थ में है। ये सभी जो भारत के जितने भी राज्य हैं या फिर भारत है साथियों, तो याद रखेंगे वो नॉर्थ में ही होंगे। ठीक है, एवं शिमला की बात की जाए तो यह 30 डिग्री 45 मिनट है साथियों, 31 डिग्री 44 मिनट नॉर्थ लगभग एक ही अक्षांश पर स्थित है, परंतु उनकी जलवायु भिन्नता का कारण उनकी ऊंचाई में भिन्नता का होना अमृतसर की समुद्र तल की ऊंचाई जो कि 175 से 200 मीटर है, जबकि शिमला की जो समुद्र तल की ऊंचाई है वह 300 से 600 मीटर है। तो यहाँ पे आप डिफरेंस देख रहे हैं साथियों, कितना ज़्यादा डिफरेंस है, इसलिए वहाँ की जलवायु में भी परिवर्तन देखने को मिलता है। क्षोभमंडल में ऊंचाई बढ़ने के साथ ही तापमान में गिरावट आ जाती है। तो साथियों उम्मीद करते हैं कि चीज़ों को हम आपको समझा पा रहे होंगे। एकदम जियोग्राफी समझिए कि हम आपको पूरा कोशिश कर रहे हैं कि चीज़ को समझा पाएँ, ठीक है साथियों। अब जिनको नहीं समझ में आ रहा है तो कमेंट कीजिएगा। कल का लेक्चर में हम देखें कि एक व्यक्ति थे जिन्होंने बहुत ही अजीब टाइप का कमेंट किया था, मतलब उस कमेंट को हमको पढ़ने में भी बहुत ख़राब लग रहा था। इस टाइप का कमेंट करना उचित नहीं है। आपको किसी चीज़ को बुरा लग रहा हो, भला लग रहा हो तो आप कमेंट कीजिए, डायरेक्ट कीजिए कि भाई आप यहाँ गलत पढ़ा रहे हो, सर आप यहाँ गलत पढ़ा रहे हो, उस चीज़ को एक्सेप्ट करेंगे और बाद में उस चीज़ को बदलेंगे। लेकिन इस तरह से किसी क्षेत्र का कल बिहारी नाम का बोलकर कोई हमें ऐसा कह रहा था कि तुम्हें पढ़ाने नहीं आ रहा, ऐसा ऐसा करने से उचित नहीं है, ठीक है। मुझे पढ़ाने नहीं आता है, मैं मानता हूँ, शायद इस चीज़ को एक्सेप्ट करना चाहिए हर इंसान को, ठीक है। अगर मेरे में कमी है, नहीं है, फिर भी मैं एक्सेप्ट करता हूँ। वो समय बताएगा कि मुझे पढ़ाने आता है या नहीं आता है, और यहाँ पे नहीं पढ़ाने आता है तो हम यहाँ पे क्यों आए हैं, ठीक है, ये सबको दिख रहा होगा। लेकिन इस प्रकार से कमेंट करना ठीक नहीं है। वो बाहरी लोग होंगे, मुझे पता है कि कोई स्टूडेंट तो ऐसा नहीं कर सकता, ठीक है, ये मुझे भी पता है। तो इस प्रकार से कमेंट कोई ना करे। पसंद नहीं आ रहा है मेरा पढ़ाने का तरीका तो आप कमेंट कर दें कि कोई गलती है तो मैं एक्सेप्ट कर लूँगा, मैं उस चीज़ को आगे हंड्रेड परसेंट सुधारने का कोशिश करूँगा। लेकिन आप ऐसे ऐसे शब्द का कोई उपयोग करता है तो मतलब मन नहीं करता। एक तो आपके लिए रात दिन कमेंट वीडियो बना रहे हैं, वीडियो बनाना छोटा बात नहीं है, एक दिन आप बना कर देखिएगा आपको पता चल जाएगा, ठीक है ना। कोई कह रहा था मुझे कि पढ़ाने नहीं आ रहा है, तो एक बार बना कर देखना भाई, कोई भी हो, कोई भी हो, वो एक बार बना कर देखना, पता चल जाएगा, ठीक है ना। कोई भी एक बार में महारत नहीं बनता है, धीरे धीरे बनता है। इस चीज़ को आप सभी को एक्सेप्ट करना होगा, चाहे कोई भी बड़ा टीचर ही क्यों ना हो, कोई भी बड़ा एजुकेटर हो, आप भी हो तो आप डायरेक्ट एनसी क्लास से टेंथ क्लास में नहीं आ गए थे, या फिर मैं ही हूँ, तो हर चीज़ का एक समय होता है। थोड़ा सा स्टार्टिंग मेरा पीरियड है, आप लोग कोऑपरेट करेंगे तो आगे बहुत कुछ आपको मिलेगा, ये चीज़ समझना चाहिए, ठीक है। चलिए छोड़िए, खैर नेक्स्ट कह रहा है आपका कि टुम्पी, टुमटी लोम जो है साथियों, टुमटी में मिट्टी का कौन सा कण मिलता है? टुमटी में साथियों आपका देख सकते हैं कि सभी प्रकार के कौन, बालू कण, चिकना कण और पांशु कण, ये सभी प्रकार के कण पाए जाते हैं। चलिए जान लेते हैं साथियों कितना कितना प्रतिशत पाए जाते हैं। साथियों सामान्यतः टोमटी मिट्टी लोम सॉइल कहा जाता है, जिसमें 40% बालू के कण, 40% मिट्टी का ग्ले और, और 20% साथियों गाद के कारण पाए जाते हैं। अतः विकल्प नंबर डी क्या था आपका सही कह रहा है। चलिए, पौधों को सबसे अधिक पानी किस मिट्टी से मिलता है? साथियों पौधों को सबसे अधिक पानी जो है वह किस मिट्टी में मिलता है? तो याद रखेंगे आपको चिकनी मिट्टी में मिलता है, ठीक है, चिकनी मिट्टी में मिलता है, याद रखेंगे। चिकनी मिट्टी में जल धारा जल धारणा की क्षमता सबसे अधिक होती है, इस प्रकार से आप लोग याद रखेंगे। इसलिए पौधों को सबसे अधिक पानी इसी मिट्टी में मिलता है। और साथियों चिकनी मिट्टी जो है वह 50% कम गाद और 50% से मृत्तिका पर बालू की कुछ मात्रा पाई जाती है। इसमें वायु का अवाम कम होता है, जिससे जल की क्रांति हो जाती है। तो इस प्रकार से साथियों आज का सेशन यहीं पे हम लोग प्रश्न नंबर 41 की ओर अंत करते हैं साथियों। और कमेंट में आप लोग ज़रूर बताएं कि क्या हम सही पढ़ा रहे हैं, क्या हम गलत पढ़ा रहे हैं, क्या ऐसा ऐसा क्लास आपके लिए रेगुलर लागू रखें। साथियों आप लोग जो मन करें आप लोग कमेंट में बताएं ज़रूर, लेकिन एक बोलने की शैली होती है, ठीक है, इस प्रकार से बोलने की शैली होती है कि किसी का अगर आप किसी को एडवाइस भी दे रहे हो तो उस एडवाइस को मुझे अच्छा लगे, या फिर मैं एडवाइस दे रहा हूँ तो मुझे भी आपको जो हम एडवाइस दे रहे हैं आपको पसंद आए। अब यही हम थोड़ा रूडली बोल देंगे तो आपको भी शायद पसंद नहीं आएगा। तो यही मैं कहना चाह रहा हूँ कि कोई भी चीज़ बोलने का एक तरीका होता है, शायद कहीं कहीं हम गड़बड़ा गए होंगे, इस बात को हम एक्सेप्ट करते हैं, ठीक है। और इस बात को हर व्यक्ति को एक्सेप्ट करना चाहिए, चाहे वो कितना भी बड़ा एजुकेटेड हो, कोई भी बड़ा महारथ व्यक्ति हो, उसको एक्सेप्ट करना चाहिए कि वो गलती हुआ है। लेकिन भाई समझा कर बोल सकते हो, बता कर बोल सकते हो कि आपने क्वेश्चन नंबर इतना, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे आपने इस तरह का मिस यूज किया है, गलती किया है या कुछ भी, तो उस चीज़ को फिर से हम सुधारने का कोशिश करेंगे। लेकिन इस तरह से कि बिहारी का नाम ले रहे हो तुम, इस तरह का नाम ले रहे हो, तो वो तुम पढ़ने वाले हो, पहला बात तो तुम पढ़ने वाला स्टूडेंट नहीं हो। और अहंकारी इंसान का कभी भी ऑफिसर, कभी भी अधिकारी नहीं बन सकता, कोई भी हो। हम उस जो भी कमेंट किया था वो कमेंट वो हम उसको बता रहे हैं साथियों, आप लोग प्लीज़ बुरा ना माने, सभी को नहीं कहा जा रहा है। इस पर बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो मुझे एक्सेप्ट कर रहे हैं, मुझे पसंद कर रहे हैं और मेरा चैनल को लाइक कर रहे हैं, सब्सक्राइब भी कर रहे हैं। तो हम यही सोचे कल का सेशन से हम काफ़ी ज़्यादा थोड़ा सा नाराज़ थे कि हम इतना मेहनत कर रहे हैं और इस प्रकार से सुनने को मिल रहा है। फिर भी साथियों हम सोचें कि नहीं चलो जिसको पसंद आ रहा है वो तो कम से कम लाइक कर रहे हैं। अब हंड्रेड परसेंट में से ज़रूरी नहीं कि हंड्रेड परसेंट ही लोग पसंद करें, हो सकता है हंड्रेड परसेंट में से ट्वेंटी परसेंट ही मुझे पसंद करें, उन ट्वेंटी परसेंट को ही लेकर चलना है और उन ट्वेंटी परसेंट लोग ही मुझे पसंद कर रहे हैं जो कि मेरा लेक्चर देख रहे हैं। तो साथियों आप सभी को पहले तो धन्यवाद। हाँ, कुछ भी गलती हो रहा है तो आप लोग हंड्रेड परसेंट बताएं। हम लोग कोई बाहरी नहीं है, हम लोग अपना फैमिली के रूप में है, ग्रुप है, फ्रेंड है। साथियों यूट्यूब एक फैमिली है और टेलीग्राम पे आप लोग ज्वाइन करके हर समस्या को बताएं, क्या पढ़ना है, नहीं पढ़ना है, क्या पढ़-, करना है, इस तरह से क्या चल रहा है बिहार में अभी, किस प्रकार से बिहार के एग्जाम को निकालना चाहिए, सब डिस्कशन होता है। तो आप लोग Telegram channel को ज्वाइन कर लें साथियों, लिंक डिस्क्रिप्शन में हम दे दिए हैं, ठीक है, लिंक को आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा।
नहर।
प्रणाली में किससे बिहार के क्षेत्र में सिंचाई होती है? साथियों इसका सही आंसर आपका हो जाएगा त्रिवेणी नहर। आप सभी को पता होगा त्रिवेणी नहर के बारे में। चलिए थोड़ा सा तथ्यों को जान लेते हैं तो आपको काफ़ी फायदा हो जाएगा। साथियों प्रश्न अनुसार दिए गए विकल्पों में से त्रिवेणी नहर जो कि क्या है साथियों, तो ये बिहार के क्षेत्र में सिंचाई होती है और यह गंडक नदी के बाएं तट से निकलती है और यह पश्चिम चंपारण जिले में स्थित है। तो इस प्रकार से आप लोग याद रखेंगे त्रिवेणी नहर के बारे में। चलिए कह रहा है दिए गए कटु की सहायता से हरित क्रांति के घटक चुनिए। साथियों देखते हैं, पहला है उच्च उत्पादन देने वाली किस्म के बीज, सेकंड है सिंचाई उसके बाद ग्रामीण विद्युतीकरण और साथियों ग्रामीण सड़कों और विपणन। तो साथियों हम लोग देख लेते हैं कि सही कौन सा होगा, कौन सा कटु सही होगा। केवल एक और दो, केवल एक दो और तीन, केवल एक दो और चार, या फिर सभी चारों के चारों। साथियों हम लोग इस पे बात करेंगे, उससे पहले आप ध्यान दीजिएगा आपका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, डी सही हो जाएगा। साथियों चारों के चारों जो है वह सही हैं। चलिए अब हम लोग बात करते हैं साथियों तथ्यों पे। तो साथियों यहाँ पे आप लोग ध्यान देंगे, भारत में वर्ष 1965 के बाद उच्च उत्पादन देने वाली किस्म के बीजों, उर्वरक, सिंचाई और अन्य तकनीकी प्रयोगों को बढ़ावा देने हेतु साथियों क्या किया गया था, तो ग्रामीण विद्युतीकरण इसमें कह सकते हैं, कृषि उत्पादन को बाजार तक पहुंचने निश्चित करने के लिए ग्रामीण सड़कों और विपणन कार्यों को बढ़ावा देना था। साथियों हरित क्रांति के नाम से जाना जाता है इसे, और यह क्या है तो हरित क्रांति में उपयुक्त चारों घटक जो है सम्मिलित हैं। तो इस प्रकार से आप लोग याद रखेंगे कि आपसे पूछा जाए कि हरित क्रांति में कौन-कौन से चीज़ आते हैं, क्या-क्या इंपॉर्टेंट है, तो आप इस प्रकार से तत्वों को समझा पाएंगे। चलिए कह रहा है प्रश्न नंबर नेक्स्ट कि निम्न में से कौन सा एक कृषि के में उत्पादकता बढ़ाने का रास्ता है। कृषि में उत्पादकता बढ़ाने का रास्ता की बात की जा रही है, तो साथियों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, क्या वह कुशल सिंचाई है, गुणवत्ता युक्त बीज है, कीटनाशकों का प्रयोग है, या फिर उर्वरक का प्रयोग है। साथियों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, इसका सही आंसर यहाँ पे उपयुक्त में से कोई नहीं, या फिर उपयुक्त में से सही, अर्थात ई कहा जा रहा है साथियों। तो हम लोग ई जब भी बात आता है तो थोड़ा सा कथनों पे भरोसा करना चाहिए। देखते हैं उपयुक्त विकल्पों में से दिए गए सभी उपाय कृषि में उत्पादक बढ़ाने का क्या है साथियों, तो रास्ता है। ठीक है, भारत में 60 और 70 के दशक में बीज, खाद, सिंचाई, कीटनाशक और पादप संरक्षण तकनीकी के उत्पादन के विकास और प्रयोग में वृद्धि हुई। साथियों इससे देश में हरित क्रांति का सूत्रपात हुआ। ठीक है, तो इस प्रकार से आप लोग याद रखेंगे हरित क्रांति के बारे में। ठीक है, चलिए उसके पश्चात नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि इंद्र धनुषीय क्रांति का संबंध है किससे है, तो याद रखेंगे यह आपका हरित क्रांति भी और नील क्रांति भी, श्वेत क्रांति, अर्थात हम लोग कह सकते हैं कि उपयुक्त में से सभी इसका सही हो जाएगा। चलिए बात किया जाए कथनों पे, तो ध्यान दीजिएगा वर्ष 2000 ईस्वी में केंद्र सरकार ने नई राष्ट्रीय कृषि नीति की घोषणा की थी। बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे साथियों। इस नए कृषि के तहत इंद्रधनुषीय क्रांति का परिकल्पना प्रस्तुत किया गया था और इसके अंतर्गत प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से कृषि के क्षेत्र में संबंधित सभी क्रांतियों को शामिल किया गया था। जैसे आप देख सकते हैं हरित क्रांति, श्वेत क्रांति, पीली क्रांति, नीली क्रांति, लाल क्रांति, सुनहरी क्रांति, भूरी क्रांति और रजत क्रांति व खदान श्रृंखला क्रांति आदि। ये सभी क्रांतियां आपको याद रखना होगा, शायद आपको दे दिया जाए मिलान करने को, तो इस प्रकार से आप लोग याद रखेंगे कि हरित क्रांति किससे संबंधित है, सुनहरी क्रांति किससे संबंधित है, तो थोड़ा सा आप लोग साथियों याद रखेंगे।
काली क्रांति संबंधित है। देखिए अभी हम बात कर रहे थे और आपके समक्ष इस प्रकार से प्रश्न भी आ गया, काली क्रांति संबंधित है, तो देखिए इसका क्या हो जाएगा, आपका कच्चा तेल उत्पादन से हो जाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार से आप लोग साथियों पहले से ही रेडी रहिएगा, आयोग को मौका नहीं दीजिएगा, यह आप लोगों को समझना होगा। चलिए, काली क्रांति का संबंध कच्चा तेल उत्पादन से है साथियों, और अन्य प्रमुख क्रांतियां जैसे साथियों अनेक उत्पादन इस प्रकार से, जैसे गुलाबी क्रांति प्याज से उत्पादन है, नीली क्रांति मत्स्य से उत्पादन है, हरित क्रांति खाद्यान्न उत्पादन है, लाल क्रांति मांस और टमाटर उत्पादन है, वहीं पीली क्रांति तिलहन उत्पादन करता है। तो इस प्रकार से सभी क्रांतियों को, उससे संबंधित चीज़ों को आप लोग याद रखेंगे। ठीक है, चलिए कहता है कि भारत का अधिकतम गेहूं उत्पादन वाला राज्य कौन सा है। साथियों आप सभी को यह पता होगा कि जो उत्तर प्रदेश है, संयुक्त प्रांत जिसे हम लोग पहले कहते थे, वही जो है साथियों वह क्या है, तो भारत में अधिकतम गेहूं का उत्पादन वाला राज्य है। चलिए जान लेते हैं इनके बारे में भी। तो साथियों प्रश्नकाल के दौरान तीन बड़े गेहूं उत्पादन राज्य है, क्रमशः पहला है साथियों उत्तर प्रदेश, दूसरा है पंजाब और तीसरा है हरियाणा। तो आपसे अगर क्रम लगाने के लिए पूछ दिया जाए तो यहाँ पे आप लोग याद रखिएगा, सबसे पहले उत्तर प्रदेश, फिर पंजाब, उसके पश्चात हरियाणा तीसरे नंबर पे आते हैं गेहूं उत्पादन में। साथियों वर्ष 2020-21 के आंकड़ों के अनुसार सर्वाधिक गेहूं उत्पादन तीन राज्यों में देखा गया है, सबसे पहले उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और पंजाब। तो इन तरह से है आप लोग याद रखिएगा, काफ़ी आपको फ़ायदा होगा। चलिए बात किया जाए आगे, तो कहता है सबसे ज़्यादा गेहूं कहाँ पैदा होता है। अब साथियों सबसे ज़्यादा गेहूं कहाँ पैदा होता है, तो आप ऊपर वाले क्वेश्चन से आंसर यहाँ पे मिल जाएगा आपको, देख सकते हैं सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश में होता है, जो कि आपको यहाँ से पता चल गया होगा। चलिए भारत ने भारत के किस राज्य में गन्ना सबसे ज़्यादा पैदा होता है? साथियों भारत के किस राज्य में सबसे ज़्यादा गन्ना पैदा होता है, तो याद रखेंगे वह आपका बिहार और उत्तर प्रदेश का प्रांत हो जाएगा। बिहार और उत्तर प्रदेश क्षेत्र में सबसे अधिक गन्ना उत्पादित की जाती है, यह आप लोग याद रखेंगे। चलिए देख लिया जाए थोड़ा सा, वर्ष 2020-21 के चतुर्थ अग्रिम अनुपात के आंकड़ों के अनुसार साथियों सर्वाधिक गन्ना उत्पादक वाला जो राज्य था वो आठ राज्य थे। वो आठ राज्यों को आप इस प्रकार से याद रखेंगे क्रम वाइज। सबसे पहले मध्य प्रदेश, सॉरी साथियों उत्तर प्रदेश, उसके बाद महाराष्ट्र, कर्नाटक, गुजरात, तमिलनाडु, उसके पश्चात बिहार, फिर आपका आता है हरियाणा और सबसे अंत में पंजाब। ठीक है साथियों, तो इस प्रकार से आप लोग चीज़ों को याद रखेंगे, आपसे पूछा जा सकता है। देखिए ज्योग्राफी कोई बार बार बनता नहीं है साथियों, ज्योग्राफी एक सीमित कहीं ना कहीं सिलेबस है, बस तरीका होना चाहिए सही ढंग से पढ़ने का। ज्योग्राफी अगर हमारे भारत का जो इतना भूगोल है तो इसी भूगोल में से पूछा जाएगा, इस चीज़ को आप लोग याद रखिएगा। भौगोलिक चीज़ कभी बदलते नहीं हैं, इस चीज़ को आप लोग याद रखिएगा। इसलिए आपका, आप खुशनसीब हैं कि आपको भूगोल में सिर्फ सीमित चीज़ पढ़ने को मिला है। अब उसको भी आप स्मार्ट तरीके से नहीं पढ़ेंगे तो वहाँ पे फंस जाएंगे।
कुछ जो सब्जेक्ट हैं साथियों, जैसे हम लोग हिस्ट्री कह सकते हैं, भूगोल को कह सकते हैं, आप इकोनॉमिक्स कह सकते हैं, तो ये सब जो है सब्जेक्ट वो साथियों सीमित है। सॉरी, इकोनॉमिक्स को आप नहीं कह सकते हैं, ठीक है। इकोनॉमिक्स थोड़ा सा बदलते रहता है करंट अफेयर के अनुसार, पॉलिटी भी बदलते रहता है साथियों, लेकिन हिस्ट्री जो है वह नहीं बदलता है, भूगोल जो है वह नहीं बदलता है, याद रखेंगे। चलिए आगे बात किया जाए। चलिए आगे कह रहा साथियों आपका क्वेश्चन कि भारत के निम्न राज्यों में से किसे चीनी का कटोरा कहा जाता है। साथियों यह आपके सामने उत्तर प्रदेश इसमें भी हो जाएगा, तो याद रखेंगे, ठीक है। यह कहीं ना कहीं बहुत बार पूछा गया प्रश्न है साथियों, और यह आप सबको पता होगा चीनी का कटोरा किसे कहा जाता है। चलिए, उत्तर प्रदेश को भारत का चीनी का कटोरा कहा जाता है। यह गन्ने का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है साथियों। वर्ष उन्नीस सौ साथियों सॉरी वर्ष उन्नीस दो हज़ार उन्नीस से बीस में साथियों चीनी का सबसे बड़ा उत्पादक तथा वर्ष उन्नीस सौ दो हज़ार बीस इक्कीस में साथियों उत्तर प्रदेश चीनी का सबसे उत्पादक वाला राज्य बना था, तो याद रखेंगे इस प्रकार से आप, ठीक है। भारत में एकमात्र राज्य जो केसर का उत्पादन करता है साथियों वह आपका जम्मू कश्मीर हो जाएगा, ठीक है। एकमात्र राज्य, तो एकमात्र जहाँ पे आए वो थोड़ा सा समझ लीजिएगा कि आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है, ठीक है। तो इस प्रकार से आप लोग याद रखेंगे। चलिए आगे हम बात किया जाए तो आगे तथ्यों पे भी थोड़ा सा आपको बात कर लेते हैं। साथियों भारत में केसर सैफरन उत्पादन एकमात्र राज्य आपका जम्मू कश्मीर है। यहाँ प्राचीन काल से ही केसर का उत्पादन किया जा रहा है और वर्तमान में साथियों जम्मू कश्मीर एक केंद्र शासित प्रदेश है जो कि सभी को पता होगा, ठीक है। चलिए आगे बात करें तो कहता है निम्न में से नगदी फसल कौन सी नहीं है। साथियों नगदी फसल आप लोग पढ़े होंगे, ठीक है, तो पूछा जा रहा है आपसे नकदी फसल कौन सा नहीं है। साथियों ज्वार जो है वह नकदी फसल नहीं है। आप क्लास टेंथ का जब सोशल साइंस पढ़ोगे साथियों तो वहाँ पे आपको इन चीज़ों के बारे में थोड़ा सा पढ़ने को मिलेगा, ठीक है। चलिए जान लेते हैं, ज्वार नकदी फसल नहीं है। आर्थिक समीक्षा भारत सरकार भारत की प्रमुख फसलों को निम्न प्रकार से प्रदर्शित करती है, जो कि आप एक समक्ष देख सकते हैं। सबसे पहला है साथियों ऑप्शन ए खाद्यान्न फसलें। साथियों इसका क्या होगा, चावल, गेहूं, मक्का, मोटे अनाज और दलहन, ये सभी आएंगे। उसके बाद है गैर खाद्यान्न फसल, जिसमें आपका तिलहन, मूंगफली, रेपसीड और सरसों, ये रेशेदार कपास, जूट, मेस्ता, ये सभी चीज़ आएंगे। फिर कह रहा है साथियों आपका बागवानी फसल, जिसमें चाय, कॉफ़ी, रबड़, अन्य गन्ना, तंबाकू, आलू, ये सभी चीज़ आपको आएंगे। तो इस प्रकार से आप सभी याद रखेंगे। देखिए उम्मीद कर रहे हैं कि आप चीज़ को समझ पा रहे होंगे। आपको यहाँ से एक क्वेश्चन नहीं सीख कर जाना साथियों, आपको एक क्वेश्चन से कम से कम दो क्वेश्चन सीख कर जाना है, यही मेरा उद्देश्य है और उम्मीद करते हैं कि आप सीख भी पा रहे होंगे। भारत में कौन से दो राज्य सबसे बड़े पैमाने पर लोहे अयस्क से संपन्न हैं? बहुत इंपॉर्टेंट है साथियों, इसका सही आंसर आप मध्य प्रदेश और उड़ीसा को कर सकते हैं, ठीक है। चलिए जान लेते हैं मध्य प्रदेश और उड़ीसा के बारे में। साथियों यहाँ पे आप ध्यान दीजिएगा, इंडियन इंडियन मिल्स ईयरबुक 2019 के अनुसार दिए गए राज्यों में लो एस भंडार हेमेटाइट प्लस मैग्नेटाइट निम्नलिखित में से ओडिशा में और मध्य प्रदेश में पाया गया साथियों। बिहार में भी देखने को मिला है, पश्चिम बंगाल में भी, तो ये सब देख सकते हैं साथियों। लेकिन सबसे अधिक आपका उड़ीसा और मध्य प्रदेश में मिला है साथियों। तो इस प्रकार से आप आंकड़े को देख सकते हैं, ठीक है। आंकड़ा आपसे पूछा नहीं जाएगा साथियों। अतः हम कह सकते हैं कि विकल्प जो बी है वह मध्य प्रदेश और उड़ीसा राज्य का युग्म सही है। भारत में लो एक्स हेमेटाइट और मैग्नेटाइट से संपन्न राज्य में प्रमुख राज्य इस प्रकार कर्नाटक भी है और उड़ीसा है, झारखंड भी है, छत्तीसगढ़ भी है। लेकिन साथियों आपको क्रम वाइज अगर दे दिया जाए तो आप इसी प्रकार से सजाएंगे, ठीक है। तो इस चीज़ को याद रखिएगा। चलिए निम्नलिखित में साथियों लो एक्स में से बेलाडीला में किसका खनन होता है? क्या वो हेमेटाइट है, सीडे राइट है, या फिर हम लोग देख लेते हैं वह लिमिनेटाइट है या फिर मैग्नेटाइट है। साथियों आपका ऑप्शन नंबर ए अर्थात हेमेटाइट आपका सही आंसर हो रहा है। चलिए बात कर लेते हैं थोड़ा सा इस पे, तो ध्यान दीजिएगा। बेलाडीला खाद छत्तीसगढ़ के देवबाड़ा जिले में स्थित है। यहाँ हेमेटाइट लो अयस्क का खनन किया जाता है। हेमेटाइट उच्च गुणवत्ता वाला लो अयस्क है और यह साथियों मुख्य रूप से छत्तीसगढ़, झारखंड, उड़ीसा, कर्नाटक, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, गोवा आदि राज्यों में पाया जाता है। जबकि अपेक्षाकृत कम गुणवत्ता वाले मैग्नेटाइट लो अयस्क की प्राप्ति गोवा, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश, राजस्थान और तमिलनाडु अन्य राज्यों में पाए जाते हैं। तो इस प्रकार से आप याद रखेंगे कि उच्च गुणवत्ता वाला कहाँ पाए जाते हैं और निम्न गुणवत्ता वाला कहाँ पाए जाते हैं, ठीक है। तो चलिए आगे बात करते हैं। झारखंड में कोयला की खानें स्थित है। साथियों झारखंड में जो कोयला की खानें स्थित है वह आपका झरिया में है, ठीक है, झरिया में साथियों याद रखिएगा। चलिए देख लेते हैं हम लोग। तो साथियों झरिया कोयला क्षेत्र झारखंड के धनबाद जिले में स्थित है, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। साथियों देश के अधिकांश कोकिंग कोयला का भंडार यहीं पर स्थित है, जबकि जमशेदपुर मुख्यतः इस्पात उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। लोहरदगा बॉक्साइट के लिए उत्पादक के लिए जाना जाता है और रांची भारी मशीनों के निर्माण हेतु जाना जाता है। तो यह आप लोग याद रखिएगा। कहता है कि भूमिगत कोयले का दहन किस राज्य में होता है? साथियों इसका सही आंसर आपके समक्ष झारखंड हो जाएगा, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए बात किया जाए कि भूमिगत कोयले का जो दहन है साथियों वो झारखंड राज्य में हो रहा है और यह दहन झरिया कोलफील्ड क्षेत्र में हो रहा है, यह भी आप लोग याद रखिएगा। देखिए साथियों बिहार दरोगा का हम सिलेबस अभी जल्दी ही इस चैनल पर लेकर आ रहे हैं, तो जो भी साथी बिहार दरोगा का तैयारी कर रहे हैं या फिर आपके फ्रेंड सर्कल में, फैमिली में कोई कर रहे हैं, तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप लोग उनको जरूर इस चैनल के बारे में जानकारी दें। साथियों आप सभी से रिक्वेस्ट करते हैं।
झारखंड के झरिया क्षेत्र में मुख्यतः क्या पाया जाता है? साथियों आपका कोयला पाया जाता है। अभी कई बार हम लोग इस चीज़ को देख चुके हैं। चलिए, भारतीय कोयला उद्योग की निम्नलिखित समस्याओं पर विचार करिए। भारतीय कोयला उद्योग की कुछ समस्याएं हैं, उस पर विचार करने को कह रहा है। समस्या क्या है साथियों? तो पहला है निम्न कोटि का कोयला एवं कोयला संकलन में बाधा। दूसरा है धुलाई स्थानों की धुलाई संस्थानों के उपयोग क्षमता में कमी, कोकिंग कोयला के आयात पर बढ़ती निर्भरता और साथियों कार्य संचालन कीमतें। यह चार प्रकार की क्या है साथियों समस्याएं हैं। सबको समझ हम लोग एक एक करके देखेंगे। अब क्या है साथियों, उपयुक्त में से कौन सा सही है? क्या दो, तीन और चार सही है? क्या एक, दो, तीन, चार सही है? या फिर साथियों हम लोग यहाँ देख लेते हैं और क्या सही है। क्या एक, दो तथा चार सही है या फिर साथियों एक, दो तथा तीन सही है? तो साथियों एक, दो, तीन, चार, तीन सभी सही हैं, तो आप ऑप्शन नंबर बी को लगा सकते हैं। चलिए बात किया जाए अब इसके डिटेल पे। तो साथियों भारतीय कोयला उद्योग वर्तमान में अनेक समस्याओं से ग्रसित है। सबसे इंपॉर्टेंट बात, जिसमें से निम्न क्या है साथियों, तो निम्न कोटि का कोयला है, धुलाई संस्थाओं की योग्य यो उपयोग क्षमता में कमी है, कोकिंग कोयले की बढ़ता आयात है और कोयले के स्थानांतरण में आने वाली बाधा, कार्य संचालन की कीमतें आदि ये सभी हैं। ठीक है, तो आप देख सकते हैं साथियों कि कोयला की कमी के कारण बहुत ही समस्या उत्पन्न होने वाला है साथियों आने वाले समय में। और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि कई ऐसे पश्चिमी देश है साथियों जहाँ पे कोयले की कमी देखे भी जा रहे हैं। तो इस तरह से आप लोग याद रखिएगा, आपसे पूछा जा सकता है। चलिए, भारत में सबसे पुराना तेल का भंडार कहाँ है? साथियों इसका सही आंसर आपके समक्ष हो जाएगा डिगबोई असम में। ठीक है, ये सभी को पता होगा। भारत का सबसे पुराना तेल जो भंडारक है साथियों वह डिगबोई असम में है और यह ब्रह्मपुत्रा घाटी का तेल भंडार है। ब्रह्मपुत्रा घाटी देश का सबसे पुराना क्या है साथियों, तो तेल का घाटी है। तो यह आपसे याद रखेंगे, आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। भारत में सर्वप्रथम तेल या फिर ऊर्जा संकट कब आया था? तो साथियों इसका सही आंसर क्या कह रहा है, तो 1970 के 1970 और 80 के दौरान क्या हुआ था साथियों, तो भारत में सर्वप्रथम सर्वप्रथम बात की जा रही है तेल कह सकते हैं या फिर ऊर्जा संकट को हम लोग देख सकते हैं। चलिए देख लेते हैं साथियों, भारत में सर्वप्रथम भयानक ऊर्जा संकट वर्ष 1973 में पैदा हुआ था, जब तेल निर्यात देशों से क्या हुआ था साथियों ने तेल की कीमतों में अस्मरकताकार चार गुना से अधिक वृद्धि कर दी थी। तो इस तरह से आप चीज़ों को समझते चलेंगे। सेशन कैसा लग रहा है आप लोग ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छा लग रहा होगा तो भी बताइएगा, बुरा लग रहा हो तो भी बताइएगा, लेकिन बताइएगा ज़रूर। आपका कमेंट का इंतजार रहता है, आपका कमेंट से हमें कहीं ना कहीं हौसला मिलता है साथियों, मोटिवेशन मिलता है और आगे आपके लिए कंटेंट लाने के लिए हमें अच्छा लगता है। साथियों कह रहा है आपका कि भारत के में प्रति व्यक्ति ऊर्जा की खपत वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में थी, कितना था? तो याद रखिएगा साथियों इसका सही आंसर आपका हो जाएगा साथियों 243 किग्रा तेल के बराबर। ठीक है, तो इस प्रकार से आप लोग याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए, वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में भारत के प्रति व्यक्ति ऊर्जा की खपत जो है वह साथियों दो सौ चौरा चौवालीस किग्रा है और तेल की बराबरी थी साथियों, जो कि आर्थिक समीक्षा 2018-19 के अनुसार भारत में प्रति व्यक्ति ऊर्जा खपत 0.6 टन तेल के बराबर था, जो कि वैश्विक क्रांति वैश्विक प्रति व्यक्ति साथियों 1.8 टन का एक तिहाई है। अतः निकटतम विकल्प सी सही उत्तर हो जाएगा साथियों, क्योंकि आपका दो सौ चौरासी जो है साथियों यहाँ पे आपका आंसर नहीं दिया गया था, इसलिए दो सौ तिरासी को सही करना पड़ा। ठीक है, चलिए निम्न से कौन सा राज्य भारत में सर्वाधिक सौर ऊर्जा का उत्पादक है? साथियों इसका सही आंसर आपके समक्ष इस प्रकार से है, कर्नाटक। ठीक है, कर्नाटक को सभी लोग जानते होंगे कि कर्नाटक जो है साथियों सर्वाधिक सौर ऊर्जा के लिए जाना जाता है। चलिए बात किया जाए यहाँ पे साथियों देख सकते हैं दिए गए राज्यों में सर्वाधिक सबसे ज़्यादा जो है वो कर्नाटक राज्य भारत का सर्वाधिक सौर ऊर्जा उत्पादक है। 31 मार्च 2021 की तिथि के अनुसार सौर ऊर्जा के संस्थापित क्षमता के संदर्भ में कर्नाटक शीर्षक पर रहा है। तो साथियों इस प्रकार से आप देख सकते हैं सबसे पहले कर्नाटक, फिर राजस्थान, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना। ठीक है, तो इस प्रकार से आप चीज़ों को देख सकते हैं। पीडीएफ आपको Telegram channel पर मिल जाएगा साथियों, डेली वहां पे हम पीडीएफ डाल रहे हैं, आप लोग चैनल को जरूर ज्वाइन कर लें, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। भारत में राज्य विद्युत बोर्डों की वित्तीय रूपांतर के निम्नलिखित कारणों पर विचार करें। साथियों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? क्या वह कृषि एवं घरेलू उत्पादकों को उत्पादन लागत से कम पर बिजली का व्यय है, प्रशासन एवं संतुलित हानि काफ़ी ज़्यादा होता है, राज्य विद्युत बोर्डों के वाणिज्यीकरण क्षमता में कमी है, राज्य सरकारों ने राज्य विद्युत बोर्डों के माध्यम से सामाजिक परिवर्तन नीतियों के क्रियान्वयन किया है। क्या क्या इसमें सही हो जाएगा? साथियों इसका सही आंसर आपके समक्ष हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, एक दो तीन और चार सभी सही हो जाएंगे। ठीक है, अब बात करते हैं तथ्यों पे। तो भारत में राज्य विद्युत बोर्डों की कार्यविधि में कई कमजोरियां हैं, ठीक है, तथा उन्हें कई कठिनाइयों का सामना भी करना पड़ता है, जिनमें प्रतिबंधीय अकुशलता, वित्तीय संस्थाओं का अभाव, बिजली केंद्रीय बिजली संस्थाओं का भुगतान करने की असमर्थता और व्यापक संरचना व विषय हानि आदि सम्मिलित हैं। इसके अतिरिक्त साथियों राज्यों में कृषि क्षेत्र को बहुत कम कीमत पर बिजली का उत्पादन कराते हैं, जिससे आर्थिक सहायता का भार बहुत क्या होता है, बढ़ जाता है। अब बात किया जाए साथियों कि ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना के अनुसार भारत में संचार का एवं वितरण हानियाँ अधिकतम देशों की तुलना में अधिक थी। ये बात आप लोग याद रखेंगे, थोड़ा सा डेप्थ में आपको बताया जा रहा है। इन हानियों के नए कारण थे साथियों बिजली की व्यापक चोरी, इंपॉर्टेंट है, कम वोल्टेज पर ऊर्जा की बिक्री और दूर दराज पर कम आबादी वाले क्षेत्र में बिजली की व्यवस्था करना तथा वितरण प्रणाली में कम निवेश की इत्यादि, ये सभी कारण थे। तो इस प्रकार से याद रखेंगे। कहता है टिस्को संयंत्र किसके नज़दीकी स्थित है?
वह आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर साथियों डी टाटा नगर, ठीक है। तो इस प्रकार से आप लोग याद रखेंगे TISCO Tata iron and steel company limited के नाम से इसको पूरा नाम हुआ साथियों। अब टाटा स्टील भारतीय के प्रमुख से इस्पात कंपनी बन गया है और टाटा नगर साथियों जमशेदपुर स्थित है। जमशेदपुर कहाँ है तो साथियों आप सभी को पता होगा, इस कारखाने की स्थापना 1907 में की गई थी। तो इस प्रकार से चीज़ों को याद रखेंगे। कहता है कि बिहार में डालमिया नगर किससे लिए प्रसिद्ध है, क्या वह रेशम या फिर सीमेंट या फिर साथियों क्या है आपका चमड़ा या फिर जूट। साथियों इसका सही आंसर हो जाएगा आपका साथियों ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। क्या हो जाएगा साथियों, बिहार में डालिया नगर मुख्य रूप से सीमेंट के लिए प्रसिद्ध है। इसके अतिरिक्त यहाँ चीनी, कागज और मेकी में केमिकल आदि उद्योग भी स्थापित किए जाते हैं, ठीक है। चलिए बात किया जाए नेक्स्ट कि निम्नलिखित स्थानों में कहाँ तांबा उद्योग स्थापित है, तो इसका सही आंसर आपके समक्ष है खेतरी में, ठीक है। खेतरी को याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। खेतरी राजस्थान के झुंझुनू जिले में स्थित है। यहाँ तांबा उद्योग के लिए प्रसिद्ध है और यह साथियों तांबा की खपान पा, पाई जाती है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे तांबा की खदानें पाई जाती है। हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड के अधीन यहाँ कॉपर प्रोजेक्ट चलाया जा रहा है, जबकि तारापुर परमाणु ऊर्जा और टीटागढ़ कागज उद्योग, रांची इंजीनियरिंग उद्योग के लिए भी यह प्रसिद्ध है। तो साथियों इस प्रकार से चीज़ों को याद रखिएगा। देखिए मेरा उद्देश्य यह नहीं है कि बस आपको लाइन बाई लाइन पढ़ाकर चला जाना, मेरा उद्देश्य है कि जो यहाँ पे इसको आपको ऐसे पढ़ाया जा रहा है चीज़ों को समझिएगा, एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार वीडियो को देखिएगा, लेकिन चीज़ों को समझिएगा। यही एकमात्र विकल्प है जो आपका 69 निकल सकता है, ठीक है। चलिए राजस्थान राज्य का खेतरी बेल्ट किसके लिए प्रसिद्ध है? साथियों यह आपका तांबा खनन के लिए प्रसिद्ध है, तो यह भी आप लोग याद रखेंगे। राजस्थान राज्य का खेतरी बेल्ट तांबा उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है और साथियों यह राजस्थान राज्य के झुन झुन जिले में स्थित है। राजस्थान तांबा धारावार शिलाओं के रंध्रों में पाया जाता है और भारत में शीर्षक ताम्र अयस्क का भंडार क्रमशः आप देख सकते हैं सबसे पहले राजस्थान, झारखंड, मध्य प्रदेश राज्य है। इस प्रकार से आप लोग याद रखते हैं। साथियों 2018-19 में अगर बात किया जाए तो तांबे का सर्वाधिक उत्पादन मध्य प्रदेश में हुआ था, राजस्थान में एवं उसके पश्चात आपका झारखंड में हुआ था। स्वर्णिम चतुर्भुज क्या है? साथियों स्वर्णिम चतुर्भुज क्या है तो आप याद रखेंगे यह राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजना है, ठीक है। यह क्या है? राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजना है साथियों, तो याद रखेंगे, ठीक है। चलिए स्वर्णिम चतुर्भुज गोल्डन क्वाड्रिलेटरल एक राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजना है जिसकी शुरुआत वर्ष 2001 में की गई थी और इसके मध्य से देश के चार प्रमुख महानगरों जैसे साथियों दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और कोलकाता सड़क क्या है, सड़क मार्ग को जोड़ा जा रहा है। इस प्रकार से चीज़ों को याद रखेंगे। कहता है कि भारत का 40% सड़क परिवहन होता है, कहाँ होता है? तो याद रखेंगे साथियों वह आपका हो जाएगा राष्ट्रीय राजमार्ग से होता है, ठीक है। राष्ट्रीय राजमार्ग ही तो सभी एक राज्य से दूसरे राज्य को जोड़ते हैं ना, तो याद रखिएगा चीज़ों को। साथियों वर्तमान में 31 मार्च 2017 तक की बात की जा रही है यहाँ पे राष्ट्रीय राजमार्ग की कुल जो लंबाई है वह कितना है साथियों, ग्यारह लाख साथियों एक यहाँ पे देख सकते हैं ग्यारह लाख चार हज़ार एक सौ अंठावन किलोमीटर, ठीक है साथियों। आगे बात किया जाए जो देश के कुल सड़कों की लंबाई का मात्र कितना है तो 1.94 प्रतिशत है साथियों। बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। संपूर्ण देश में के सड़क परिवहन का लगभग 40 प्रतिशत यातायात राष्ट्रीय राजमार्ग द्वारा संपन्न होता है और वार्षिक रिपोर्ट 2021-22 के अनुसार साथियों देश में राष्ट्रीय राजमार्गों की कुल लंबाई आप देख सकते हैं वह है चौदह चौदह साथियों चौदह जीरो नाइन नाइन फाइव, ठीक है। इस प्रकार से आप चीज़ों को समझ सकते हैं, इस प्रकार से आप देख सकते हैं साथियों, ठीक है। चलिए आगे बात किया जाए साथियों, कह रहा निम्न हिमालय पर्वत श्रेणी में से किस पर्वत श्रेणी को अटल टनल पार करती है? साथियों अटल टनल पार की बात की जा रही है, ये हाल ही में चर्चा में भी था। और साथियों इसका सही आंसर आपका पूर्वी क्या हो जाएगा, पीर पंजाल हो जाएगा, पूर्वी पीर पंजाल हो जाएगा, याद रखेंगे। देखिए यहाँ पे साथियों 9.2 किलोमीटर लंबी अटल टनल हिमालय के पूर्वी पीर पंजाल श्रृंखला में स्थित है। यह पूरे वर्ष मनाली को लाहौल स्पीति घाटी से जोड़कर रखती है और इसका निर्माण सीमा सड़क संगठन द्वारा किया जाता है। साथियों यह भारत के लिए सामरिक दृष्टि से महत्वपूर्ण है। वर्ष 2002 में तत्कालीन प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने इस टनल की आधारशिला रखी थी और साथियों 3 अक्टूबर 2020 को रोहतांग हिमाचल प्रदेश में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अटल अटल टनल का उद्घाटन किया था। तो ये चीज़ों को याद रखेंगे, ठीक है साथियों। आज के लिए हम यहीं पे स्टॉप कर रहे हैं साथियों क्लास को, क्योंकि क्लासेस ज़्यादा लंबा हो जाता है तो कुछ लोग कमेंट करते हैं कि छोटा कर दीजिए, पढ़ने में प्रॉब्लम होता है। तो हम चाहते हैं साथियों कि प्रेशर लेकर नहीं पढ़ना है, आराम से पढ़ना है, चीज़ों को समझना है। अभी आपके पास काफ़ी टाइम है, आराम से पढ़िए, लगातार पढ़िए। और साथियों सबसे इंपॉर्टेंट बात कि हम bihar daroga के लिए यहाँ पे आपका क्लासेस करवाने वाले हैं। जो स्टूडेंट bihar daroga के एग्जाम को देने वाले हैं या फिर आप साथियों तैयारी कर रहे हैं, आपकी कोई भी फैमिली फ्रेंड कोई भी हो, तो आप प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि आप लोग इस चैनल के बारे में उनको ज़रूर सजेस्ट करें साथियों, ये आपसे रिक्वेस्ट है। और साथियों आप लोग कमेंट जरूर किया करें, कैसा लगा सेशन, कैसा नहीं लगा। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप कमेंट करेंगे तो हमें पता चलेगा साथियों कि हम सही मार्ग पर चल रहे हैं, हम आपको सही चीज़ दे पा रहे हैं। तो इस प्रकार से आप लोग कमेंट किया करें, लाइक किया करें, शेयर किया करें साथियों, तभी मेरा हौसला बढ़ेगा और हम आपके लिए बेहतर बेहतर चीज़ लाते रहेंगे साथियों। तो आज के लिए इतना ही। टेलीग्राम पे चैनल आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा, पीडीएफ आपको वहाँ मिल जाएगा। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।